Hello everyone, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में एक न्यू जॉब वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं, जो कि आ रहा है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी की तरफ से, यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी की तरफ से Scientific Assistant की पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें diploma के Fresher कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें diploma के लगभग सभी ब्रांच के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं। तो अगर आपके पास थ्री ईयर का diploma है किसी भी ब्रांच में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही इसमें आपको जूनियर इंजीनियर लेवल का सैलरी देखने को मिल जाएगा और इसमें केवल आपका एक एक स्टेज ही एग्जाम होगा। तो चलिए नोटिफिकेशन में देख लेते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट चीज़ दी गई है, कब से अप्लाई करना है और कौन कौन से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो वैकेंसी है इंस्टीट्यूट फॉर प्लाज्मा रिसर्च की तरफ से निकाला गया है, जो कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंतर्गत ही आता है। यहाँ पर आपका जो जॉब लोकेशन होने वाला है, यहाँ पर बिल्कुल क्लियर लिखा है कि आपका जॉब लोकेशन जो होगा वो गांधीनगर होगा। अब यहाँ पर बात करें किस पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाला गया है, तो आपका जो पोस्ट होने वाला है वो आपका होने वाला है Scientific Assistant का पोस्ट पोस्ट होने वाला है, जिसमें आपको लेवल सिक्स का सैलरी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर बात करें सबसे पहले यहाँ पर सिविल के लिए वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें आपका जॉब लोकेशन आईपीआर यानी कि गांधीनगर ही होगा। इसमें टोटल वैकेंसी की बात करें, टोटल एक वैकेंसी है। अगर आपके पास थ्री ईयर का diploma है सिविल इंजीनियरिंग में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए वैकेंसी निकाली गई है कंप्यूटर में, तो अगर आपके पास थ्री ईयर का diploma है कंप्यूटर इंजीनियरिंग में तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही अगर आपने बीएससी किया है कंप्यूटर साइंस से, अगर आपके पास साठ परसेंट मार्क है तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो हमारे चैनल पर सबसे ज़्यादा स्टूडेंट इलेक्ट्रिकल के हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल के लिए भी वैकेंसीज है। अगर आपने आप, आपके पास थ्री ईयर का diploma है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। टोटल वैकेंसी की बात करें, टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज में दस है। इसमें देखिए भले टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी दस है, लेकिन ये काफ़ी अच्छी रिक्रूटमेंट है, बिल्कुल परमानेंट जॉब है और काफ़ी कुछ इसमें सैलरी के अलावा काफ़ी कुछ अलाउंस देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर इंस्ट्रूमेंटेशन में वैकेंसी है, जिसमें आपका जॉब लोकेशन आपका आईपीआर ही होने वाला है। अगर आपने diploma किया है, थ्री ईयर का diploma है आपका इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर मैकेनिकल में वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी दस हैं। तो अगर आपके पास मैकेनिकल इंजीनियरिंग में तीन साल का diploma है और आपके पास साठ परसेंट मार्क है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स में भी वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें देखिए तीन पोस्ट जो है, तीन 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 वैकेंसी जो है आईपीआर लोकेशन के लिए यानी कि गांधीनगर, और दूसरा सीपीपी आईपीआर के लिए, तो अलग लोकेशन है और ये अलग लोकेशन है। जो सीपीपी है वो गुवाहाटी के लिए है और आईपीआर जो है गांधीनगर के लिए है। तो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी दस है। अगर आपने diploma किया है थ्री ईयर का इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में और आपके पास साठ परसेंट मार्क्स हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा सबसे ज़्यादा वैकेंसी जो है निकाली गई फिजिक्स में, यानी कि अगर आपने बीएससी में फिजिक्स किया है और आपके पास साठ परसेंट मार्क है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो इसमें बारह वैकेंसी है।
यहाँ पर देख सकते हैं जॉब लोकेशन के बारे में क्लियर लिखा गया है, जिसमें C P P I P R लिखा है वो गुवाहाटी इसमें जॉब लोकेशन आपका होगा, और I P R और आई I P R जो लिखा है वहाँ पर वो उसमें आपका जॉब लोकेशन आपका गांधीनगर होगा। तो जितने भी जितने भी कैंडिडेट इसमें अप्लाई करना चाहते हैं ज़रूर से अप्लाई कीजिए, क्योंकि बिल्कुल परमानेंट जॉब है और आपके पास जो भी जो भी सर्टिफिकेट है वो किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से होना चाहिए। अगर बात करें इसमें आप कब से अप्लाई कर सकते हैं तो इसमें देखिए आप पंद्रह दो दो हज़ार तेईस, पंद्रह फरवरी दो हज़ार तेईस इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है वो पंद्रह तीन दो हज़ार तेईस, मतलब कि पंद्रह फरवरी से आप पंद्रह मार्च तक इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जॉब डिस्क्रिप्शन के बारे में लिखा गया, जैसे आपका सिलेक्शन हो जाता है तो इसमें आपका का, क्या कार्य होगा वो भी लिखा गया। और अगर एज लिमिट की बात करें तो इसमें आपका जो मिनिमम मिनिमम एज है वो अट्ठारह साल है और मैक्सिमम एज जो है वो तीस साल रखा गया है। इसमें अगर सैलरी की बात करें तो इसमें आपका जो स्टार्टिंग सैलरी मिलेगा आपका पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये पर मंथ आपको लेवल सिक्स का सैलरी आपको देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस की। तो देखिए सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहले आपका जो जो आप फॉर्म अप्लाई करेंगे, अगर आपका वो फॉर्म आप उसमें आप बिल्कुल सब कुछ सही रहता है तो आप शॉर्टलिस्टेड किए जाएंगे एग्जाम के लिए, ठीक है। तो इसमें आपका एक स्क्रीनिंग टेस्ट यानी कि सीबीटी टेस्ट होता है। उसके बाद फाइनल सिलेक्शन जो होता है एक पर्सनल इंटरव्यू के बेस पर होता है। तो मतलब जितने भी कैंडिडेट जो आपका सीबीटी टेस्ट होता है उसमें पास होते हैं, उसमें तीन चार गुना कैंडिडेट को बुलाया जाता है पर्सनल इंटरव्यू के लिए। उसके बाद जो आपका फाइनल सिलेक्शन है वो पर्सनल इंटरव्यू के बेस पर होता है। आवेदन शुल्क की बात करें तो इसमें देखिए S C, S T, female, P W D, E ex serviceman के लिए आवेदन शुल्क जो है बिल्कुल कुछ नहीं लगेगा, इसमें जीरो दिया है। और अदर कैटेगरीज के लिए बात करें तो अदर कैटेगरीज के लिए जो इसमें आपका एप्लीकेशन फ़ीस है वो दो सौ रुपये रखा गया है। और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ दी गई है कि एक ओनली इंडियन नेशनल कैंडिडेट जो इन केवल भारतीय नागरिक इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब बात करें इसमें जो आपका रिटन टेस्ट यानी कि सीबीटी टेस्ट जो आपका होगा वो किस सिटी में होगा, तो यहाँ पर देखिए छः सिटी का नाम दिया गया है। जब आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपके पास ऑप्शन होगा कि किस सिटी में आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं। तो यहाँ पर देखिए दिल्ली दिया गया है, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, गुवाहाटी एंड अहमदाबाद, गांधीनगर। इन सिटीज़ में आपका एग्ज़ाम हो सकता है। जब आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आप ये सेलेक्ट कर सकते हैं। एग्ज़ाम आपका इन सिटीज़ में होगा, लेकिन जब आपका फाइनल इंटरव्यू होगा मतलब पर्सनल इंटरव्यू होगा तो वो इंटरव्यू जो होगा वो आपका मतलब कि जॉब लोकेशन के एड्रेस पर ही होगा, यानी कि गांधीनगर में ही आपका जो आपका इंटरव्यू होगा वो इसी इसी लोकेशन पर होगा। और यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छा चीज़ यहाँ पर लिखा गया है कि जैसे कि अगर आप इसको इसमें आपका सिलेक्शन हो जाता है और आपको पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है तो आपको यहाँ पर देखिए स्लीपर क्लास, द्वितीय श्रेणी, रेल राज्य परिवहन बस के किराए की प्रतिपूर्ति, मूल टिकट, फोटोकॉपी यदि वापसी टिकट है तो को प्रस्तुत और जमा करने पर दी जाएगी। मतलब अगर आप कहीं किसी दूसरे स्टेट के हैं तो इसमें आप अप्लाई किए हैं और आपका फाइनल इंटरव्यू है तो इसमें आपका जो भी आपका मतलब कि जो ट्रैवल करेंगे उसमें जो आपका चार्ज लगेगा वो आपके पास फोटोकॉपी अगर आप उसको दिखाएंगे तो आपको वो रिटर्न मिल जाएगा।
अब इसमें आप अप्लाई कैसे करेंगे, तो अप्लाई करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है। जैसे ही लिंक पंद्रह फरवरी को एक्टिवेट होगा आप वहां पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने का लास्ट डेट है पंद्रह तीन दो हज़ार तेईस है। अप्लाई करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए, तो ये पीडीएफ आपको हम Telegram पर सेंड कर देंगे, वहाँ पर से आप देख लीजिएगा। यहाँ पर ये इतने डॉक्यूमेंट है, ये डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए तब आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट था। जो भी आईपीआर में जॉब करना चाहते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा वैकेंसी, बिल्कुल परमानेंट जॉब है और काफ़ी अच्छी सैलरी इसमें देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग इसमें जरूर से अप्लाई कीजिएगा। किसी भी ब्रांच से हैं तो लगभग सभी ब्रांच के लिए वैकेंसीज निकाली गई है। तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए अपडेट के साथ।